साथियों नमस्कार, Gyansindhu Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए संस्कृत कक्षा 10 के कुछ श्लोक बचे हुए थे जिनका हमको संस्कृत से संस्कृत में ही अर्थ लिखना है। आज वो 20 के 20 श्लोक देख लेंगे और यहीं से आपका पूरा एग्जाम में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला श्लोक बस आपको थोड़ा सा शेयर कर देना और कुछ नहीं करना है। पश्यामि एकम भासम इति द्रोणम पार्थो अभ्यभासत। जरा ध्यान से हिंदी अनुवाद सहित समझिएगा तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। पश्यामि एकम भासम इति द्रोणम पार्थो अभिभासत न तु वृक्षम भवंतम वा पश्यामि इति च भारत। कहने का मतलब यह है कि जो द्रोणाचार्य जी हैं, द्रोणाचार्य जी पूछते हैं किससे? अर्जुन से, कि तुम क्या देख रहे हो? तो अर्जुन बोलते हैं कि पश्यामि, क्या पश्यामि भासम इति द्रोणम पार्थो अभ्यभासत। पार्थो अभिभासत का मतलब है अर्जुन बोले। पहले तो हिंदी समझिए तभी आपको संस्कृत समझ में आने वाली है। पार्थो अभि अभासत, अर्जुन बोले किससे? द्रोणम। किससे? द्रोणम। द्रोणम मतलब द्रोणाचार्य से। पार्थो अभिभासत, अर्जुन बोले द्रोणाचार्य से कि पश्यामि, देखता हूं, एकम अकेले, भासम इस भास को, इति इस प्रकार, मतलब मात्र मैं इस गिद्ध को ही देख रहा हूं, ऐसा अर्जुन द्रोणाचार्य से बोले। तो यहां आप देखिए संस्कृत अर्थ क्या लिख रहा, लक्ष्य वेद परीक्षा काले अर्जुनः द्रोणाचार्यम अवोचत। क्या बोले? यत कि हे गुरुदेव, अहम तु न वृक्षम अवलोकयामि न चा श्रीमंतम एव, अहम तु केवलम एकमात्रम खगमेव। खगमेव मतलब खगम एव, पक्षी को ही विलोकयामि देखता हूं। तो सबसे पहली लाइन का अर्थ कहां चला गया? पहली लाइन का अर्थ देखिए कहां गया। पहली लाइन का अर्थ यहां से है, अहम तु केवलम अत्रम मात्रम खगमेव विलोकयाम, मैं तो केवल इस पक्षी को देख रहा हूं, इस खग को ही देख रहा हूं। और न तो वृक्षम, न तो वृक्ष को, भवंतम वा अथवा आपको, पश्यामि देखता हूं, च भारत माने हे भारत, हे भारत, हे भरतवंशी। तो मैं केवल, मैं केवल, अर्जुन क्या बोलते हैं कि हे गुरु द्रोणाचार्य जी, तो आप लिखेंगे लक्ष्य वेध परीक्षा काले, लक्ष्य वेध परीक्षा के समय अर्जुन द्रोणाचार्यम अवोचत, अर्जुन द्रोणाचार्य से बोलते हैं यत माने की, हे गुरुदेव, अहम तु वृक्ष न वृक्षम, मैं तो न वृक्ष को अवलोकयामि देख रहा हूं, न चा श्रीमंतेव, ना आपको ही, श्रीमान आपको ही, अहम तो केवलम एकमात्रम खगमेव विलोकयामि, मैं तो यहां पर केवल मात्र इस पक्षी को ही देख रहा हूं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। चलिए अगला देखिए, ततो युधिष्ठिरस्य पूर्वं धनुर्गृह्य परंतपः, ततो युधिष्ठिरस्य पूर्वं धनुर्गृह्य परंतपा तस्थौ भासम समुद्दिश्य गुरुवाक्य प्रणोदिता। ठीक, कहने का मतलब है इसके पश्चात युधिष्ठिर ने पूर्वम पहले धनुर्गृह्य परंतपः, परंतपः माने शत्रुओं का विनाश करने वाले, तस्थौ माने वहां पर स्थित, भासम माने गिद्ध को, समुद्देश्य माने निशाना बना करके, उद्देश्य करके, गुरुवाक्य प्रणोदिता गुरु के वाक्य के प्रति प्रेरित हुआ। क्या हुआ? गुरु के वाक्य के प्रति प्रेरित हुआ, मतलब उनके वाक्य के प्रति वो सच, मतलब एकदम एकदम क्या हो गया, सावधान हो गया। ठीक है, तो आप इसका हिंदी संस्कृत अर्थ के साथ हिंदी अनुवाद देख लीजिए। क्या देखेंगे कि गुरुवाक्य द्रोणाचार्य, गुरु द्रोणाचार्य से पूर्वम उक्तम वाक्यांते तम विमुंच दुर्धर्षम बाणम संधत्स्व मत वाक्यांते तम विमुंच इति कथनम श्रुत्वा प्रेरयित्वा च शत्रुनाशकः युधिष्ठिरः स्वहस्ते धनुः गृहीत्वा पक्षिणं लक्षयित्वा स्थितः। मतलब गुरु द्रोणाचार्य से माने गुरु द्रोणाचार्य के पूर्वम उक्तम, पहले कहे गए, पहले क्या कहा गया था, पहले कहा द्रोणाचार्य ने, पहले क्या कहा था कि दुर्धर्षम बाणम संधत्स्व, अपना कठिन बाण, दुर्धर्ष बाण, संधत्स्व माने साधो, मत वाक्यात मेरे वाक्य के अंते, अंत में, तम माने उसको, विमुंच माने छोड़ दो, मेरे वाक्य के अंत में उसको छोड़ देना। इति कथनम श्रुत्वा, ऐस कथन को सुनकर, ऐसे इस कथन को सुनकर, प्रेरयित्वा प्रेरित करके, च शत्रुनाशकः शत्रुओं का नाश करने वाले युधिष्ठिरः युधिष्ठिर का, स्वहस्ते युधिष्ठिर ने स्वहस्ते अपने हाथ में धनुः धनुष गृहीत्वा पकड़कर ग्रहण करके, पक्षिणम लक्ष्यित्वा पक्षी को लक्ष्य करके, स्थितः माने स्थित हो गए। अब बात समझ में आई कि जब गुरु द्रोणाचार्य ने पहले कहा था कि दुर्धर्ष बाण साधो, मेरे वाक्य के अंत में उसको छोड़ देना, इस कथन को सुनकर के प्रेरित होता हुआ शत्रुनाशक युधिष्ठिर अपने हाथ में धनुष लेकर के पक्षी को लक्ष्य करके स्थित हो गया। बस सीधी सी बात है। आगे देखिए तीसरा, भाषासु मुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती तस्माद्धि काव्यम मधुरम तस्मादपि सुभाषितम। कहने का मतलब यह है, भाषासु भाषाओं में मुख्या मुख्य मधुरा मधुर दिव्या दिव्य गीर्वाण भारती माने देववाणी है।
देववाणी है। गीर्वाण भारती मतलब देववाणी अर्थात देववाणी संस्कृत। तस्मात् और उससे भी काव्यम मधुरम, उसका मधुर काव्य है, तस्मात् अपि और उससे भी सुभाषितम माने सुंदर वचन। ठीक है, यानी भाषाओं में मुख्य मधुर और दिव्य संस्कृत देववाणी संस्कृत है, और उससे भी मधुर, उससे मधुर उसका काव्य है, और उससे भी मधुर उसके सुंदर वचन यानी सुभाषित यानी सूक्तियां हैं। अब इसका संस्कृत अर्थ देख लीजिए और संस्कृत का भी हिंदी अर्थ देख लीजिए, यानी टोटली आप समझ लीजिए, ये नहीं कहीं पर भी दिक्कत होने वाली नहीं है क्योंकि आप Gyansindhu Coaching Classes में जुड़े हैं। संस्कृत अर्थ देखिए कि अस्मिन् श्लोके कवि कथयति, इस श्लोक में कवि कहता है, ये बात आप ये सेंटेंस सब कहीं लिख सकते हैं कि अस्मिन् श्लोके कवि कथयति, इस श्लोक में कवि कहता है, यत माने कि भारतीय समस्त भाषासु संस्कृत भाषा प्रमुखा भाषा अस्ति। भारतीयों भा, संपूर्ण भारत नहीं, भारतीय यत माने कि भारतीय समस्त भाषासु भा, समस्त भारतीय भाषाओं में संस्कृत भाषा प्रमुखा भाषा अस्ति। संस्कृत भाषा जो है वो प्रमुख भाषा है। यत भारतीय कि भारतीय समस्त भाषासु भाषाओं में संस्कृत भाषा प्रमुखा भाषा अस्ति, संस्कृत भाषा प्रमुख भाषा है। फिर देखिए सा अति मधुरा अपि अस्ति, वो अब अधिक मधुर भी है, दिव्या चास्ति और दिव्य भी है। तस्मात् माने उससे निश्चयेन माने निश्चय पूर्वक काव्यम मधुरम उसका काव्य मधुर है, और तस्माद अपि उससे भी सूक्तयः मधुराः सन्ति, उसकी सूक्तियां मधुर हैं। संस्कृत भाषायाः सूक्तयः अति मधुरा सन्ति इति अर्थः, ऐसा अर्थ यहाँ पर दिया गया। चलिए नेक्स्ट श्लोक देखते हैं। बच्चों टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस इतने श्लोक जितने हम पढ़ा रहे हैं यहीं से आ जाएगा, कुछ भी दिक्कत नहीं, गारंटेड। ठीक है। पृथिव्यां त्रीणि रत्नानि जलमन्नं सुभाषितं मूढैः पाषाणखण्डेषु रत्नं संज्ञा विधीयते। पृथिव्यां माने पृथ्वी पर, क्या पृथिव्यां माने पृथ्वी पर, त्रीणि रत्नानि तीन रत्न हैं, जलम अन्नम सुभाषितम, जल अन्न और सुभाषित। पृथ्वी पर तीन रत्न हैं, जल अन्न और सुभाषित। पृथ्वी पर क्या है? तीन रत्न हैं, जल अन्न और सुभाषित। मूढ़ै पाषाण खंडेषु रत्नम संज्ञा विधीयते, मूर्ख पत्थरों के टुकड़ों में रत्न की संज्ञा कर देते हैं। तो अब संस्कृत अर्थ इसका देख लीजिए कि कवि कथयति यत् अस्मिन् धरातले त्रीणि रत्नानि सुवचनम अन्नम और जलम विद्यते अस्य विपरीतार्था मूर्खा जनाः एव पाषाणान खंडान गणयन्ति। ठीक, अब इसको कायदे से आप समझिए, देखिए क्या समझेंगे आप इसको कि देखिए संस्कृत अर्थ इसका समझिए, कवि कथयति, कवि कहता है, क्या कहता है कि अस्मिन धरातले, क्या अस्मिन धरातले, इस धरातल में, कवि कथयति अस्मिन धरातले, कवि कहता है इस धरातल में त्रीणि रत्नानि, तीन रत्न हैं। सुवचनम सुंदर वचन, अन्नम अन्न, च जलम विद्यते और जल, विद्यते माने है। अस्य विपरीतार्थ, इसके विपरीत अर्थ में मूर्खा मूर्ख लोग, जना माने लोग, एव माने ही, पाषाण माने पत्थरों के, खंडान माने खंडों को गणयंती माने गिन लेते हैं। और इनके विपरीत अर्थ में मूर्ख लोग पत्थरों के टुकड़ों को क्या कह देते हैं, रत्न की संज्ञा कह देते हैं, रत्न में गणना कर लेते हैं, लेकिन बिल्कुल ये ऐसा बिल्कुल नहीं है। चलिए, काव्य शास्त्र विनोदेन, विनोदेन का अर्थ क्या होता है, मनोरंजन में। काव्य शास्त्र के मनोरंजन में कालो गच्छति धीमताम, धीमता माने बुद्धिमानों का, बुद्धिमानों का जो समय होता है वो काव्य शास्त्र के मनोरंजन में चला जाता है। तो काव्य शास्त्र विनोदेन, <clears throat> काव्य शास्त्र के मनोरंजन में कालो गच्छति धीमताम, बुद्धिमानों का समय चला जाता है। और व्यसनेन माने बुरी आदतों में, मूर्खाणाम मूर्खों का, निद्रया कलहेन वा, सोने में और कलहेन वा अथवा झगड़ा करने में। तो कवि ही कथयति यत, कवि क्या कहता है, कवि क्या कहता है, कवि ही कथयति यत ये पुरुषाः बुद्धिमंताः, जो पुरुष बुद्धिमान होते हैं, बात को उलट देना, ये पुरुषाः बुद्धिमंताः, जो पुरुष बुद्धिमान भवन्ति माने होते हैं, ठीक है, जो पुरुष बुद्धिमान होते हैं, क्या जो पुरुष बुद्धिमान होते हैं, ते स्वसमयम, वे अपने समय को काव्यादि ग्रंथानाम, काव्यादि ग्रंथों में व सदग्रंथानाम अध्ययने यापयन्ति, और सदग्रंथ माने अच्छे ग्रंथों के अध्ययन में व्यतीत करते हैं। यावच्चा मूर्खा जना, परंतु जो मूर्ख लोग हैं, स्वसमयम अपना समय परस्पर कलहेन, परस्पर कलहेन माने झगड़ा करने में आपस में, निद्रया नींद में यानी सोने में, अथवा व्यसनई यानी बुरी आदतों में, यापयन्ति माने व्यतीत कर देते हैं। ओके, चलिए अब देखिए, ये बात समझ में आपको आ गई होगी, ज्यादा कठिन श्लोक नहीं है। श्लोकस्ताम श्लोकस्तु श्लोकताम याति यत्र तिष्ठन्ति साधवः, और लकारो लुप्यते तत्र यत्र तिष्ठन्ति असाधवः। श्लोकस्तु श्लोकताम, श्लोक तो श्लोक हो जाता है, श्लोक तो श्लोक हो जाता है, यानी श्लोक तो यश का लोक हो जाता है, याति हो जाता है। देखिए श्लोकस्तु माने श्लोक तो, श्लोकताम माने यश का लोक, याति माने हो जाता है, यत्र माने जहां, तिष्ठन्ति माने ठहरते हैं, साधवा माने सज्जन। श्लोक वहां पर कीर्ति का लोक हो जाता है, कीर्ति का जगत हो जाता है जहां पर सज्जन लोग रहते हैं। और लकारो लुप्यते तत्र, लकारो लुप्यते तत्र, और लकार वहां पर लुप्त हो जाता है, यत्र माने जहां, तिष्ठन्ति माने ठहरते हैं, रुकते हैं, रहते हैं, साधव असाधवा माने दुर्जन, असाधवा माने दुर्जन। देखो ये जो असाधवा माने छोटा आ लगा है ना, ये तिष्ठन्ति के या में लगा है, क्योंकि यहां पर इको यड़च यड़ संधि से ई आ मिलकर के या बनाए हैं, ठीक है, तो असाधवा यहीं पे लगा। तो अस्मिन् संसारे यत्र सज्जनाः निवसन्ति, ये क्या बात लिखी है। देखिए इस संसार में जहां, अस्मिन् संसारे इस संसार में, यत्र जहां, सज्जनाः निवसन्ति तत्र श्लोकः कीर्ति ही जनयति। जिस संसार में जहां पर सज्जन लोग निवास करते हैं वहां पर श्लोक कीर्ति जनयति अर्थात यश उत्पन्न करता है, कीर्ति पैदा करता है। और यत्र दुष्टाः निवसन्ति, जहां पर दुष्ट लोग निवास करते हैं, तत्र श्लोकस्य लकार वर्णस्य लोपात, वहां पर, तत्र माने वहां, श्लोकस्य माने श्लोक के लकार वर्ण के, लकार वर्ण के लोपात लोप होने से शोकः शोक इति एव शब्दः, ऐसा शब्द शिष्टः शिष्टः भवति माने शिष्टः माने शेष, भवति माने हो जाता, शेष बचता है। भाई श्लोक देखिए लिखा हो, श्लोक लिखा उसका शाह हटा दीजिए तो लोक, श्लोक का ला हटा दीजिए तो शोक ही तो बचा है ना, शोक बचा ना। चलिए तो आप इस प्रकार लिखिएगा, ठीक है। और आप लोग हमारी वेबसाइट Gyansindhu classes dot com पर जाएंगे तो वहां पर ये आपको PDF मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में मैंने इस PDF का लिंक दे रखा है और आप जैसे क्लिक करेंगे हमारी वेबसाइट पे आपको रिडायरेक्ट करेगा, वहां पर जाकर के आप क्लिक करेंगे और ये पूरी आप PDF प्राप्त कर सकेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत होने पर चैट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा और कोई दिक्कत होने पर वेबसाइट में लाइव चैट भी आप कर सकते हैं। तो वेबसाइट पे जाना बिल्कुल ना भूलिए। कक्षा 10 की हिंदी संपूर्ण वेबसाइट पे पूरा पाठ्यक्रम पड़ा हुआ है, उसकी भी लिंक हमने दे दी है, सारी लिंक दे दी है। अति लघु उत्तरीय, गद्य पद्य साहित्य, ये सब चीज़ें आप वहाँ से पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं सामने देख करके। बहुत ही अपने हाथों से टाइप किया गया सारा मटेरियल है, ऐसे नहीं है कि आपको सब कुछ वहाँ पे गड़बड़ गड़बड़ दे दिया जाओ और मोस्ट इंपॉर्टेंट ना हो, जी बिल्कुल नहीं, बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट रख दृष्टि में रखा गया है और वहीं सब कुछ उतना ही दिया गया है जितना आवश्यकता है। तो आप वेबसाइट पे जाकर ये चीज़ें भी पढ़ सकते हैं। चलिए आप स्टार्ट करते हैं। <clears throat> तो ये तो बात होगी। सातवां श्लोक देखिए, कहीं जाइएगा नहीं भैया, पूरे के पूरे आज 20 श्लोक 21 होने वाले हैं, 21 संख्या में शुभ मानी जाती है।
अप्राप्तम कालम वचनम बृहस्पति अपि ब्रुवन प्राप्नुयाद बुद्धि अवज्ञाम अपमानांच शाश्वतम। देखिए, असमय में वचन नहीं बोलना चाहिए। जहां पर जिसकी आवश्यकता हो, जितनी आवश्यकता हो उतनी ही बात करनी चाहिए। अप्राप्तम कालम, असमय में, अनुचित काल में, अनुचित समय में, वचनन माने बात, अप्राप्तम कालम वचनम माने अनुचित समय में अगर बात, जो अप्राप्त माने अनुचित, कालम माने समय में, वचनम माने बात, बृहस्पति माने देव गुरु बृहस्पति, अपि माने भी ये ब्रुवन माने अगर बोलते हैं तो प्राप्नुयात माने प्राप्त करते हैं, बुद्धि अवज्ञान अप अवज्ञानम अपमानंच शाश्वतम, शाश्वतम माने निरंतर और सदैव, सदैव प्राप्त करते हैं, अपनी बुद्धि की अवज्ञा और अपमान प्राप्त करते हैं जो असमय में बात बोलते हैं। पहले तोलो फिर बोलो, ऐसा कहा गया है। अस्मिन् श्लोके कवि कथयति यत् नरः सदैव कालोचित वार्तालापं कुर्यात्। अस्मिन् श्लोके, इस श्लोक में कवि कथयति, कवि ने कहा है, यत् माने की, यहां से बात समझने योग्य है। अस्मिन् श्लोके कवि कथयति यत्, कवि कहता है कि नरः सदैव कालोचित, मनुष्य को सदैव कालोचित काल के उचित काल पर ही वार्तालापम कुर्यात, वार्तालाप करना चाहिए। चेत माने यदि, चेत माने यदि बृहस्पति अपि कालोचित न वदति, अगर देवगुरु बृहस्पति जिसको ब्रह्मांड का सबसे बड़ा ज्ञाता, ज्ञानी और बुद्धिमान माना जाता है, अगर वो भी कालोचित न वदति, अगर असमय में बोलता है, तदा माने तब, स अपि वह भी, वह भी निरंतरणम निरंतर बुद्धि अवज्ञान, अपनी बुद्धि की अवज्ञा, अपमानांच और अपमान को प्राप्तम करोति, प्राप्त करता है। ठीक है, तो बात आपको समझ में आ गई होगी ना कि अगर असमय में आप बात करेंगे, जहां पर आवश्यकता नहीं है वहां पे मुंह फैला के खड़े हो जाएंगे, तो आपकी अवज्ञा ही होगी, आपकी बदनामी होगी, आपका अपमान होगा। केयूरा न विभूषयन्ति पुरुषं हारा न चंद्रोज्ज्वलाः न स्नानं न विलेपनं न कुसुमं न अलंकृता मूर्धजाः। मतलब केयूरा, अब देखिए कितनी मस्त बात यहां पर कही गई है। केयूरा माने होता है बाजूबंद, बाजूबंद समझते हैं हाथों में जो पहने जाते हैं उसको केयूर कहते हैं। तो केयूरा माने केयूर, न विभूषयंत, बहुत अच्छा श्लोक। ना माने नहीं, विभूषयंत माने विभूषित करता है। केयूरा न विभूषयंती, बाजूबंद नहीं विभूषित करते हैं, बाजूबंद नहीं सजाते हैं। पुरुषम पुरुष को, हारा हार, न चंद्रोज्ज्वला न चंद्रमा जैसे हार। यानी एक मनुष्य को न बाजूबंद सुशोभित करते हैं, न हार चंद्र उज्ज्वला माने चंद्रमा जैसे उज्ज्वल हार। एक मनुष्य को न बाजूबंद और न चंद्रमा जैसे उज्ज्वल हार सुशोभित करते हैं, और ना ही वो सुंदर होता है स्नानम, न विलेपनम, न कुसुमम, न अलंकृता मूर्धजा। न वो स्नान करने से, न चंदन लगाने से। विलेपन का अर्थ होता है लेप लगाना, क्रीम लगाना, है ना। न कुसुमम और ना ही पुष्पों से, न अलंकृता मूर्धजा और न सजे धजे बालों के खींचने से, ठीक है। ना अलंकृत माने संवारना, सजाना, मूर्धजा माने बालों को, सिर को, ना को सिर सिर को सजाने से वो सुंदर होता है। एक मनुष्य को ना बाजूबंद सुशोभित करते हैं, न चंद्रमा जैसे उज्ज्वल हार सुशोभित करते हैं, न स्नान सुशोभित करता है, न विलेपन सुशोभित करता है, न पुष्प सुशोभित करते हैं, न सजा हुआ सिर सुशोभित करता है, मात्र क्या सुशोभित करता है। आगे देखिएगा, अगला इस दो पार्ट्स में ये बंट गया है, ठीक है, दो पार्ट में बंट गया है, और वैसे तो ये एक ही श्लोक है, एक ही श्लोक है, नौ आठ और नौ, दो पार्ट में बटा मैं दोनों में अलग अलग अर्थ बता दूंगा, एक में अगर आ गया तो आप एक में भी कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। तो मनोहरा, मनोहराह केयूराह, मनोहरा माने सुंदर, के केयूराह सुंदर बाजूबंद, चंद्र इव उज्ज्वला हारा, न चंद्रमा जैसे उज्ज्वल हार, स्नानम, और फिर आ गया स्नानम चंदनम चर्चितम विलेपनम, ना तो चंदन चर्चित विलेपन, चंदन से युक्त विलेपन, सुगंध युक्तम मनोहरम चा, और न सुगंध से युक्त सुंदर, कुसुमम पुष्प केशपाशः चा, और केशपाश बालों के बंधन, च पुरुषम न विभूषयन्ते, एक पुरुष को विभूषित नहीं करते हैं, एक पुरुष को सुशोभित नहीं करते हैं। यतः, ठीक है, इमे वास्तविकम भूषणम नास्ति, क्योंकि यतः माने क्योंकि, इमे माने ये वास्तविकम भूषणम नास्ति, ये वास्तविक माने सच्चे आभूषण नहीं है। एताम आकर्षणम क्षणभंगुरम भवति, इनका आकर्षण जो होता है वो क्षणभंगुर होता है। अब आप देखिए, वाण एका समलंकरोति पुरुषम, अगला देखिए, वाण एका क्या फिर फिर क्या पुरुष को सजाता है कि वाण एका एक वाणी है जो समलंकरोति माने सजा सजाती है, सुशोभित करती है, सुंदर बनाती है पुरुषम पुरुष को, या माने जो संस्कृता माने भली भांति, संस्कार पूर्वक धार्यते माने धारी जाती, धारण की जाती है। क्षीयन्ते खलु भूषणानि सततम, क्षीयन्ते माने क्षीण हो जाते हैं, खलु माने निश्चय ही, भूषणानि माने आभूषण, सततम माने निरंतर, वाग भूषणम भूषणम, वाणी का जो आभूषण है वो सदैव रहता है। मतलब अस्मिन विश्वे, अब फिर क्या बात समझाएगी, अस्मिन विश्वे एका वाणी या अध्ययने विनयन च संस्कृता धार्यते। इस संस, इस विश्व में एक वाणी या माने जो अध्ययन से और विनय से संस्कृता और संस्कार पूर्वक धारण की जाती है, सर्वोत्तम आभूषणम अस्ति, सा पुरुषम विभूषयंती, वह पुरुष को विभू। देखो छोटे छोटे वाक्यों में कितना अच्छा लिखा है, आपको याद हो जाएगा। अन्यानि आभूषणानि ही नष्टाः भवन्ति, अन्य आभूषण नष्ट हो जाते हैं। वागभूषणम वास्तविकम भूषणम अस्ति, वाणी का जो आभूषण होता है वो वास्तविक आभूषण होता है। यह कदापि न विनश्यति, जो कभी नष्ट नहीं होता है, है ना। किसी की वाणी नष्ट हुई, कही गई बातें नष्ट हुई, कभी नहीं, क्योंकि वही तो सच्चा आभूषण है। छठा देखिए कि लक्ष्मी नया चक्क दुख हारिणी, विद्या नया अपि अच्युत भक्तिकारिणी भक्तिकारिणी, और पुत्रो नया पंडित मंडलाग्रणी, सानैव सानैव सानैव। लक्ष्मी माने धन, धन या माने जो, धन या माने जो याचक दुख हारिणी, धन जो याचक, ना माने नहीं, लक्ष्मी माने धन, ना माने नहीं, या माने जो याचक दुख हारिणी, जो मांगने वाले के दुख को हरण करने वाली नहीं है, वो लक्ष्मी नहीं है। भाई वो धन व्यर्थ है जो मांगने वालों के दुख का हरण न कर सके। विद्या, और वो विद्या ना माने नहीं है, या माने जो आप माने भी अच्युत भक्ति कारणी, माने अच्युत माने होता है भगवान शंक विष्णु, भगवान विष्णु की भक्ति कारणी माने भक्ति कराने वाली नहीं है, वो विद्या विद्या नहीं है, वो विद्या विद्या नहीं है जो भगवान विष्णु की भक्ति कराने वाली नहीं है। और पुत्रो नयः, और वह पुत्र पुत्र नहीं है जो पंडित मंडला अग्रणी, जो पंडित माने विद्वानों के मंडल माने सभाओं में अग्रणी माने अग्रणी न हो। ठीक है, तो वो सानैव सानैव, वो पुत्र नहीं है, वो लक्ष्मी नहीं है, और वो विद्या विद्या नहीं है। संस्कृतार्थ देखिए, या श्री जो लक्ष्मी याचका नाम दुखम न परिहरति, मांगने वालों के दुखों को नष्ट नहीं करती, हरण नहीं करती, सा श्री श्री न भवति, वो लक्ष्मी लक्ष्मी नहीं होती है। और या विद्या भी भगवतः विष्णोः भक्तिम न जान जनयति, जो विद्या भगवान विष्णु की भक्ति उत्पन्न नहीं करती है, सा विद्या भी विद्या न भवति, वो विद्या विद्या नहीं होती है। और या च पंडिता नाम समुदाय सर्वोपरि न तिष्ठति, और जो विद्वानों के समुदाय में सबसे ऊपर नहीं बैठता है, सा पुत्रा अपि पुत्र पदम भाजनम न, वो पुत्र भी पुत्र के पद का भाजनम माने पात्र ना माने नहीं है। अगला श्लोक देखिए, अभिवादनशीलस्य नित्यम वृद्धो उपसेविनः चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशो बलम। अभिवादनशीलस्य माने नित्य प्रति प्रणाम करने वाले की, नित्यम माने नित्य प्रति वृद्धा उपसेविना माने बुजुर्गों की सेवा करने वाले की, वृद्धा माने बूढ़ों की, उपसेविना माने सेवा करने। चत्वारि तस्य वर्धन्ते, उसकी चार चीजें बढ़ती हैं, आयु विद्या यश और बल। आयु विद्या यश और बल, ये चार चीजें उसकी सदैव बढ़ती हैं। संस्कृत अर्थ देख लीजिए कि आस्मिन श्लोके मनु कथयति, इस श्लोक में कौन कह रहा है? इस श्लोक में मनु कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? यत, कि यह जनः स्व पूज्यानाम प्रणमति, वह व्यक्ति जो अपने पूज्यवान लोगों के प्रति प्रणाम करता है, वृद्धानाम सेवाम करोति और वृद्धों की सेवा करता है, तस्य जनस्य, उस व्यक्ति की आयु विद्या यश और बल चा इति चत्वारि वस्तूनि वर्धन्ते, इस चार चीजें बढ़ती हैं। बारहवां श्लोक देखिए, बारहवें श्लोक में क्या कहा गया है कि न स्नानम आचरेत भुक्त्वा। देखिए इसमें संदर्भ वगैरह लिखा जाता है, आ, ठीक है, इसमें संदर्भ लिखा जाता है, आप लिख दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब ये आएगा कि निम्नलिखित पद्यों में से किसी एक की संदर्भ सहित हिंदी में व्याख्या कीजिए, ठीक, तो हिंदी में नहीं, सॉरी, संस्कृत में व्याख्या कर दीजिए। तो वैसे भी आ, हमें लगता है हाँ आपको जो है संस्कृत अर्थों में संदर्भ लिखने की जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने संदर्भ नहीं दिया। संस्कृत अर्थों में मात्र संस्कृत अर्थ ही लिखना है और आपका पांच अंक का ये आ जाएगा, ठीक। संस्कृत टू संस्कृत का अनुवाद जो होगा वो पांच अंक का है, इसमें आपको संदर्भ लिखने की आवश्यकता नहीं, और लिख देंगे तो चार चांद लगाने के काम आ जाएगा, मतलब आप चार चांद लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप संदर्भ लिखेंगे तो बेहतर रहेगा, लेकिन संदर्भ भी संस्कृत में होना चाहिए, ठीक है, ठीक। चलिए, तो न स्नानम आचरित भुक्त्वा, भुक्त्वा माने खा करके, यहां कत्वा प्रत्यय लगा है तो कत्वा प्रत्यय का मतलब होता है करके, ठीक। तो न स्नानम आचरित, स्नान आचरित माने करना चाहिए, ना माने नहीं, खा खाना खाने के पश्चात यानी भोजन करने के पश्चात स्नान नहीं करना चाहिए। ना अतुरो, अतुरो माने होता है रोगी, और रोगी होने पर मतलब बुखार होने पर न महानिशी और ना आधी रात को, महानिशी माने भयंकर रात, घोर रात, यानी आधी रात को। तो ना खाना खा करके भी स्नान नहीं करना चाहिए, रोगी होने पर स्नान नहीं करना चाहिए, और आधी रात को स्नान नहीं करना चाहिए। न वासो भी माने वस्त्रों के सह माने साथ, अजस्त्रम माने लगातार, ठीक है, अजस्त्रम माने लगातार निरंतर। न अविज्ञाते जलाशय और ना ही अनजान सरोवर में, ठीक है। तो अब इसका देखिए, मानवः भोजनम कृत्वा रुग्णावस्थायां महानिशि वस्त्रैसा अजस्त्रम अभिज्ञाते जलाशय, ठीक, इतनी बातें हैं। कहाँ कहाँ? एक मानव को भोजनम कृत्वा भोजन करने के पश्चात, रुग्णावस्थायाम रोगी होने पर, महानिशि आधी रात में, वस्त्रैः सह वस्त्रों के साथ अजस्त्रम निरंतर लगातार देर तक, अविज्ञाते माने अनजान, जलाशय माने सरोवर में स्नानम न कुर्यात, स्नान नहीं करना चाहिए। यह ईदृशम आचरति, जो इस प्रकार आचरण करता है, सह महाविनाशम प्राप्नोति, वो महाविनाश को प्राप्त करता है। ठीक है, ये तो अपने पास से लिख दिया गया, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो यहाँ से लिखना है तो आप लिख सकते हैं, बाकी ये फालतू का है, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप दोनों तरीके से लिख सकते हैं। जितना याद हो जाए उतना बेहतर है, जितना अच्छा कर सके उतना बेहतर है। आगे देखिए, विद्यार्थी चर्या का यह भी है, आर्द्रपादस्तु भुंजीथा न आर्द्रपादस्तु संविशेत, आर्द्रपादस्तु भुंजानो दीर्घम आयु आपनुयात। मतलब आर्द्रपादस्तु माने गीले पैरों, भुंजीत माने भोजन करना चाहिए, और न आर्द्रपादस्तु संविशेत, परंतु गीले पैरों के साथ सोना नहीं चाहिए। भाई गीले पैरों के साथ भोजन अवश्य करना चाहिए, लेकिन गीले पैरों के साथ सोना नहीं चाहिए। आर्द्र पादस्तु भुंजानो, गीले पैरों के साथ खाता हुआ, भुंजानो माने खाता हुआ, दीर्घम आयु आपनुयात, लंबी उम्र को प्राप्त करता है। संस्कृत अर्थ देख लीजिए कि अस्मिन् श्लोके कवि कथयति यत् नरः पादौ प्रक्षाल्य, एक मनुष्य को अस्मिन् श्लोको कवि श्लोके कवि कथयति यत्, इस श्लोक में कवि कहता है कि नरः एक मनुष्य को पादौ प्रक्षाल्य पैर धोकर के भोजनम कुर्यात, भोजन करना चाहिए। आर्द्र पादौ कदापि न संविशेत, गीले पैरों के साथ कभी सोना नहीं चाहिए, यानी भीगे पैरों के साथ कभी नहीं सोना चाहिए। आर्द्र पादः भोजनम कुर्वन्, गीले पैरों के साथ भोजन करता हुआ नरः दीर्घायु भवति, जो मनुष्य होता है वो दीर्घायु होता है। अगला देखिए, सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात न ब्रूयात असत्यम अप्रियम प्रियम च नानृतम ब्रूयात एषः धर्मः सनातनः। मतलब सत्यम ब्रूयात, सत्य बोलो, प्रियम ब्रूयात, प्रिय बोलो, न ब्रूयात न बोलो, सत्यम अप्रियम, सत्य जो अप्रिय लगे, ठीक है, मतलब सत्य बोलो, प्रिय बोलो, लेकिन न बोलो। क्या न बोलो, जो ऐसा सत्य मत बोलो जो अप्रिय लगे, मतलब ऐसा सच मत बोलो जो कड़वा लगे। नहीं बोलना चाहिए, सत्य बोलो, प्रिय बोलो, परंतु ऐसा सत्य मत बोलो जो अप्रिय हो। और प्रियम च नानृतम, प्रियम च और प्रिय लगने वाला, अनृतम माने झूठ, ब्रूयात न ब्रूयात नहीं बोलना चाहिए। ऐसा धर्म सनातन, ऐसा सनातन धर्म है। तो ये भी विद्यार्थी चर्या से लिया गया है कि महर्षि मनु सत्य भाषण से विषये नियमं कथयति यत् मनुष्यः सदा सत्यम वदेत्।
तो आप यहां से लिखिए, मनुष्यः सदा सत्यम वदेत्, मनुः कथयति, महर्षि मनुः कथयति यत् मनुष्यः सदा सत्यम वदेत्, तादृशं सत्यम न वदेत् यत् कस्यापि अप्रियं कटु चास्ति। ऐसा सत्य मत बोलो। तादृशम माने ऐसा, सत्यम माने सत्य, ना माने नहीं, वदेत माने बोलना चाहिए, यत माने जो कि, कस्याप माने किसी को, अप्रिय कटुम च अस्ति, किसी के लिए अप्रिय और कटु हो, कड़वा हो, ऐसा सत्य मत बोलो। तादृशम प्रियम अपि न वदेत, और ऐसा प्रिय भी मत बोलो, यत सत्यम नास्ति, जो सत्य सत्य नहीं है। भाई ऐसा प्रिय मत बोलो जो सत्य नहीं है। इत्थम इस प्रकार, प्रकारेण इस प्रकार, इत्थम प्रकारेण इस प्रकार से सत्य प्रिय भाषणम सर्वेषां समीचीनः धर्मः अस्ति। इस प्रकार का सत्य और प्रिय बोलना सभी का समान और सनातन धर्म है। अगला देखिए कि सर्वम, देखिए दुख क्या है और सुख क्या है, ये बात, इस बात की व्याख्या इस श्लोक में की गई है। तो सर्वम परवशम दुखम और सर्वम आत्मवशम सुखम। सर्वम परवशम, जो कुछ दूसरों के वश में है, दुखम दुख है, और सर्वम आत्मवशम सुखम, जो अपने वश में है, जो सब कुछ अपने वश में है वही सुख है। एतत् विद्यात समासेन, एतत् विद्यात समासेन लक्षणम सुख दुखयो कि सर्वम परवशम दुखम, जो सबके दूसरों के वश में है वो दुख है, और जो अपने वश में है सुख है। एतत् विद्यात समासेन लक्षणम सुख दुखयो, इस प्रकार एतत् विद्यात इस प्रकार समझना चाहिए। समासेन संक्षेप में लक्षणम सुख दुख सुख दुख का लक्षण। तो अब संस्कृत अर्थ देखिए कि अस्मिन संसारे, संसार में, इस संसार में यद्यपि पराधीनम अस्ति, जो कुछ भी पराधीन है, तत्सर्वम दुखम स्वरूपम, वो सब दुख का स्वरूप है। जो कुछ इस संसार में पराधीन है वो सब दुख स्वरूप है। यत स्वाधीनम, जो अपने अधीन है, अस्ति तत्सर्वम सुखम स्वरूपम अस्ति, वो सब कुछ सुख स्वरूप है। पराधीनता दुखस्य स्वाधीनता चा सुखस्य, पराधीनता दुख है और स्वाधीनता सुख है। संक्षेपेण, संक्षेप में लक्षणम जानीयताम, ये सुख और दुख का संक्षेप में लक्षण जानना चाहिए। इति व्यासेन महाभारते उक्तम, ऐसा व्यास ने महाभारत में कहा है। अगला देखिए, एकाकी चिंतयेत नित्यम, विद्यार्थी की बात देखिए, आप उबिए मत, आप जोरदार शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, PDF वहां पर भी मिल जाएगी। Telegram channel, Facebook page, website, ठीक है, बी एस टी क्लास मेरा दूसरा चैनल है। ये सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और अबाउट सेक्शन में मिल जाएंगी।
हमारे चैनल के और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगी। तो आप इन सब चीज़ों को ज़रूर लिंक कर लें, अपने आप से जुड़ें हमसे, ताकि आपको बहुत गहरा लाभ हो, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लाभ हो, अन्यथा आप चूक सकते हैं। यूपी बोर्ड एग्ज़ाम 2021 नज़दीक है। और चलिए देखते हैं, एकाकी चिंतित नित्यम, अकेले, एकाकी माने अकेले, चिंतित चिंतन करना चाहिए, विचार करना चाहिए, नित्यम विविक्ते माने अलग, हितात्मनः अपने हित के बारे में, एकाकी चिंतयानो अकेले चिंतन करता हुआ परम श्रेयो अधिगच्छति, परम श्रेय को प्राप्त करता है। संस्कृतार्थ देखिए, अब संस्कृत अर्थ देखिए कि अस्मिन पद्ये एकांत चिंतनस्य महत्वम कविना प्रदर्शितम, हटाइए इसको और यहां से देखिए, प्रत्येक मानवः एकांत स्थले स्थित्वा प्रतिदिनं स्वहिताय चिंतनम कुर्यात्। प्रत्येक मानव को एकांत स्थल में स्थित होकर के प्रतिदिन स्वहिताय अपने हित में चिंतनम चिंतन करना चाहिए। यह मानवः जो मानव नित्य प्रति एकाकी भूत्वा अकेला होकर के अपने विषय में स्वहित कारणम अपने हित में विषयम अपने हित के विषय में के प्रति चिंतयत चिंतन करता है, सा सर्वथा स्व कल्याणम प्राप्नोति, वो सदैव अपने कल्याण को प्राप्त करता है। ठीक है, अगला देखिए, आवश्यक नहीं है कि हमने इक्कीस के इक्कीस श्लोक आपको दे रहे हैं जो आपको याद ही हो जाए। आप कम से कम इसमें कोशिश कीजिए कि ग्यारह रट लीजिए, कोई भी ग्यारह रट लेंगे तो मैं वादा करता हूं आपका जरूर मिलेगा। लेकिन मैं तो ये चाहता हूं आप इक्कीसों रटें, इक्कीसों याद करें, इक्कीसों, क्योंकि हमारे परीक्षा में ही नहीं बल्कि जीवन में काम आने वाले श्लोक हैं। हर जगह आप वक्तव्य में बोल सकते हैं। भाषण कौन अच्छा दे लेता है? जिसको श्लोकों का ज्ञान हो, जिसको अंग्रेजी कोटेशंस का ज्ञान हो, जिसको हिंदी कविताओं का ज्ञान हो, भाषण में उसके ही आकर्षण वो शक्ति होती है जो इन सब चीज़ों को जानता है। निबंध उसका ही अच्छा होता है जो कोटेशंस लिखता है, सूक्तियाँ लिखता है, निबंध में दोहे लिखता है, कविता लिखता है, पद्यांश लिखता है। ये सब एक आकर्षण की चीजें हैं। इसलिए कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतु भूमाह ते संगो अस्ति अकर्मणः। कर्मण एव, कर्मणि एव, कर्म में ही अधिकार ते तुम्हारा अधिकार है। कर्मणि एव अधिकार ते, कर्म में ही तुम्हारा अधिकार है। और मा फलेषु कदाचन, फलेषु माने फलों में, कदाचन माने कभी भी, फल में तुम्हारा अधिकार कभी भी नहीं है। माँ माने मत, कर्म फल हेतु भूह, तुम कर्म फल के हेतु मत बनो। ते संगो अस्ति अकर्मणः, और तुम्हारा संग, तुम्हारा संगति अकर्म करने माना कर्म ना करने में भी तुम्हारा संग न हो। ठीक है, तो अस्मिन् श्लोके श्री कृष्णः अर्जुनम बोधयति। इस श्लोक में श्री कृष्ण अर्जुन को जगाते हैं, बोधयत माने जगाते हैं कि पार्थ, तव अधिकारः कर्म करणे एव अस्ति, तुम्हारा अधिकार कर्म करने में ही है। किम कुर्यात्, किम कर्म कुर्यात् इति त्वत् अधीनं वर्तते, क्या कर्म करना चाहिए ऐसा तुम्हारे अधीन है। किंतु कस्य कर्मणः, किंतु कस्य कर्मणः किम फलम भवेत्, किस कर्म का क्या फल होता है, अस्मिन् विषये, अस्मिन् विषये कदापि तव अधिकारः नास्ति, इस विषय में तुम्हारा अधिकार नहीं है। कर्म करने में तो तुम्हारा अधिकार है, परंतु किस कर्म का क्या फल मिलेगा इस विषय में कभी भी तुम्हारा अधिकार नहीं है। और तस्मात् इसलिए कदापि कभी भी फल हेतु हो कर्म न कुरु, फल हेतु फल के लिए कर्म मत करो। परमं कर्मम अकरणे अपि ते आसक्ति न भवति, और परंतु तुम्हारा कर्म ना करने में भी आसक्ति नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट श्लोक देखते हैं बच्चों, आपको बहुत समझ में आ रहा होगा, मुझे उम्मीद है। अगर समझ में आ रहा है तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि हमारा हौसला और बढ़े, मैं और अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करूं। फिलहाल आपको तरीका बहुत अच्छा लग रहा होगा, आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। एक लाइक बनता है, जो लोग डिसलाइक करते हैं उनको मैं प्रणाम करता हूँ, जरूर करते रहिए डिसलाइक। अगर आप डिसलाइक करने की आपको आदत है तो वो भी करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं। श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्परः संयतेन्द्रियः और ज्ञानम लब्ध्वा पराम शांतिम अचिरेण अधिगच्छति। मतलब कहने का यह है कि श्रद्धावान, जो श्रद्धा होती है जिसके अंदर, अब देखिए बात वही आ गई, अगर आपके अंदर श्रद्धा नहीं है तो ज्ञान आप प्राप्त नहीं कर सकते। पहले गुरु के प्रति श्रद्धा हो, ज्ञान के प्रति श्रद्धा हो, आप मेरे प्रति श्रद्धा करेंगे तभी क्या होगा, आपको ज्ञान मिलेगा। तो श्रद्धावान लभते ज्ञानम, जो श्रद्धावान है वही ज्ञान प्राप्त करता है। तत्परः संयतेन्द्रिया, और जो संयत इंद्रिय है, इंद्रियों को वश में करने वाला है, ज्ञानम लब्ध्वा, ज्ञान प्राप्त करके पराम शांति अचिरेण, अचिरेण माने बहुत ही शीघ्र, शांति अधिगच्छत माने शांति को प्राप्त करता है। अस्मिन् श्लोके श्री कृष्ण अर्जुन अर्जुनम उपदिशति, इस श्लोक में जो श्री कृष्ण है वो अर्जुन को उपदेश देते हैं। क्या उपदेश देते हैं कि यह जना, जो लोग संयतेंद्रिया, इंद्रियों के वश में रखने वाले श्रद्धावान हैं, स ज्ञानम लभते, वो ज्ञान प्राप्त करते हैं। संयतेन्द्रिया श्रद्धावान च अस्ति स ज्ञानम लभते, वे ज्ञान प्राप्त करते हैं। और ज्ञानम प्राप्त्वा, ज्ञान प्राप्त करके स शीघ्रमेव पराम शांतिम प्राप्य सुखम अनुभवति, और वो ज्ञान प्राप्त करके शीघ्र ही परम शांति को प्राप्त करके सुख का अनुभव करते हैं। अगला देखिए उन्नीसवां, यो न हृष्यति न द्वेष्टि न शोचति न कांक्षति शुभाशुभ परित्यागी भक्ति मान्यः समे प्रियः समे प्रियः। यो न हृष्यति, जो न प्रसन्न होता है, न द्वेष्टि न द्वेष करता, न शोचति न शोक करता, न कांक्षति न इच्छा करता है। यो न हृष्यति, जो न हर्षता है, जो न हर्षित होता है, जो न प्रसन्न होता है, न द्वेष्टि न द्वेष करता है, न शोचति न शोक करता, न कांक्षति न इच्छा करता है, शुभ और अशुभ का परित्यागी जो होता है, भक्ति मान्य है, मेरा भक्त वो मुझे प्रिय है। तो अस्मिन् श्लोके श्री कृष्ण अर्जुन उपदिशन कथयति। इस श्लोक में श्री कृष्ण अर्जुन को उपदेश देते हुए कहते हैं कि हे अर्जुन, हे अर्जुन, जी अर्जुन बताइए अर्जुन, तो हे अर्जुन, यह मनुष्य स्वाभीष्टम प्राप्य न प्रसीदति। जो मनुष्य स्वाभीष्टम मतलब अपना इच्छित वरदान प्राप्त करके प्रसन्न नहीं होता है, न द्वेषम करोति और न द्वेष करता, न शोचति और न शोक करता है, न कामनाम करोति न कामना करता है, शुभ अशुभयोः कर्मयोः परित्यजति, शुभ और अशुभ कर्मों का परित्याग करता है, सा भक्तिमान, वो भक्ति वाला जनः मम अति प्रिया भवति, मेरा बहुत ही प्रिय होता है। ठीक है, आगे श्री कृष्ण अर्जुन को समझाते हुए कहते हैं कि योगस्थः कुरु कर्मणि, योगस्थः कुरु कर्माणि संग त्यक्त्वा धनंजयः सिद्धि असिद्धि समो भूत्वा समत्वम योग उच्यते। योगस्था योग में स्थित होकर के कुरु कर्मणि, कर्म को करो। योग में स्थित होकर के कुरु कर्मणि कर्म को करो, संगम त्यक्त्वा धनंजय आसक्तियों को त्याग दो, हे धनंजय हे, त्यक्त्वा माने त्याग करके, संगम माने असंगतियों, संगम माने आसक्तियों को, लालच को। धनंजय हे अर्जुन, लालच को त्याग करके योगस्थ योग में स्थिर रहकर कर्मों को करो। सिद्ध असिद्धयो सफलता और असफलता में समो भूत्वा समान रह करके समत्वम योग उच्यते। समत्वम क्योंकि समता का ये योग ही, ये जो समता का भाव है यही योग, योग कहलाता। योग और कुछ नहीं, योग क्या है? सिद्धि असिद्ध्यो समो भूत्वा, जो सिद्धि यानी सफलता और असिद्ध्यो असफलता में जो समान रहता है वही तो योग है यार। और योग क्या है? तो संस्कृत अर्थ देखिए, भगवान श्री कृष्ण अर्जुन अर्जुनम उपदिशत कथयति यत्, अर्जुन को उपदेश देते हुए कहते हैं कि भो धनंजय, अरे धनंजय, आसक्ति त्यक्त्वा एकाग्रचितम भूत्वा, आसक्ति को त्याग कर एकाग्रचित होकर स्वकर्मणि कुरु, अपने कर्मों को करो, तयोः सिद्धियो संभावा, सिद्ध असिद्ध, देखो यहां पर सिद्ध असिद्ध हो, थोड़ा सा दिक्कत हो गया। तो सिद्ध असिद्ध्यो संभावम धरस्व, जो सम्मान भाव धरता है सिद्ध असिद्धि में, एतद् एतद्वियोगः उच्यते, एतत् यही तो क्या है, योग कहलाता है।
समः शत्रौ च मित्रे चा तथा मान अपमानयो। शीतोष्ण सुख दुखेशु समः संग विवर्जितः। मतलब कहने का यह है कि समान रूप से शत्रुओं में, शत्रुता में, मित्रता में, मान और अपमान में, शीत में और उष्ण में, सुख में और दुख में समान रह करके संग विवर्जिता, आसक्तियों को त्याग दो। अस्मिन् श्लोके श्री कृष्ण अर्जुनम कथयति यत् कि यह जनः रिपौः सुहृदि चा समान भावेन वर्तते। जो शत्रुता में और मित्रता में समान भाव से रहता है, यह सम्माने अपमाने च समान भावेन आचरति। जो समा अप, सम्मान और अपमान में समान भाव का आचरण करता है, न सम्माने हृष्यति न अपमाने खिन्नति। मतलब न सम्मान में हंसी हंसता है, प्रसन्न होता है, और न अपमान में खिन्न होता है। यह शीते ग्रीष्म में जो शीत में और गर्मी में सुखे दुखे च समानम व्यवहरति, सुख दुख में जो समान व्यवहार करता है, यस्य कस्मिन अपि विषये आसक्ति नास्ति, जिसकी किसी भी विषय में आसक्ति नहीं है, स एव जनः में प्रिया, वही जन मुझे प्रिय भवति, प्रिय होता है, ऐसा भगवान भी कहते हैं। तो बच्चों ये 21 श्लोक आपके लिए रामबाण साबित होंगे। चलिए ये मेरे, मेरा परिचय है। देखिए मैं अरुणेश कुमार, आ, चैनल लिंक आपका दिया हुआ इस PDF में आपको चैनल लिंक मिल जाए। यहाँ पर आपको चैनल लिंक है तो कंट्रोल दबा के आ, या फिर अपना मोबाइल देख रहे हैं तो टच करेंगे तो आपको वहाँ पर रिडायरेक्ट कर देगा चैनल पे हमारे। और ये Gyansindhu Coaching Classes वेबसाइट का लिंक है और ये फेसबुक पेज का लिंक है, तो आप यहाँ पर भी जुड़ सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको वहाँ पर रिडायरेक्ट कर देगा। डिस्क्रिप्शन में इस PDF का लिंक है, वहाँ से आप जाकर के वेबसाइट पे PDF हमारा डाउनलोड कर सकते हैं। तो बच्चों और भी कोई शिकायत या सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। चलिए आगे के लिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। और प्लेलिस्ट में पूरा कोर्स अपना करना मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आज जुड़ने के लिए।